आउस्विलाहिमने शेटवा निर्वाजीम बिस्मिलाहिर रह्मानिर्राहीम असलाम अलेकूम वेलकम टू लेवल अप इंग्लिश लर्निंग थर्ड एडिशन न्यू ओक्सपोर्ट मोडर्न इंग्लिश बुक थ्री बेस्ट ओन सिंगल नेशनल करिकुलम 2020 ओक्सपोर्ट टू उन्होंने इस उन्ट में किसके अबाउट पर रहा था और क्या क्या पर रहा था रिमाइंडर देने के बाद हम स्टोरी स्टार्ट करेंगे और अपनी एक्ससाइज को सोल्प करेंगे एक्ससाइज कम्प्रिहेंशन समझ कर पढ़ना जिसमें आंसर क्वेस्टन है यहां पे टू क्वेस्टन डिफिकल्ट क्वेस्टन है और नीचे क्या है यहां पर एक लाइन लिए गी है जो के स्टोरी से ही लिए गी है फिर उसके अबाउट यहां पर क्वेस्टन है जिसके हम आंस देंगे इन सब की नोट्स रेडी किये गी है हम कोशिश करेंगे कि हम बच्चों से question करें यह वाले question उन से करें और वो इनके हमें क्या answer देते हैं इसे हमें idea हो जाएगा कि बच्चों को इस unit की कहा तक समझ आई है यहां पर question A है जो कि how old is Heidi कि जो इसमें Heidi character था जो कि क्या थी एक girl थी little girl थी उसकी उमर कितनी है तो हम कहेंगे Heidi is five years old कि Heidi की उमर पांच साल है यहां फिर हम बता सकते हैं five years old अगर short answer करना चाहें next हमारे पास question B है what does Heidi see when she is exploring outside the house कि जो Heidi थी गर के बाहिर ठीक है तो वो क्या देखती है तो उसने क्या देखा था हम उसका आंस देंगे हम यहां से इसका आंस स्टार्ट कर सकते हैं she sees यहां पर आप बस बता दें कि उसने क्या देखा है and empty goat house हम उने पड़ा था ना कि उसने बक्रियों का एक बाड़ा देखा था जो कि खाली था and or some tall tree ठीक है और उसने क्या देखे और उसने some tall trees देखे जो कि छोटे छोटे उंची उंची क्या थे दरख थे next question number c है what was the inside of the house like what was क्या था inside अंदर की गर का जो अंदरूनी हिस्सा था कैसा था अभी हमसे पुछा गया outside का कैसा था अब उसी के opposite हमसे पुछा जा रहा है कि inside जो के अंदर का महोल था जो हिस्सा था गर का वो कैसे था inside जो के अंदर वाला हिस्सा था ठीक है inside अंदर the ground floor was one big room के अंदर नीचे वाली मंजल एक बहुत बरे कमरे की शकल में थी the grandfather's bed जो के दादा अबु का जो bed था पलंक था वास था in one corner वो क्या था एक कोर्णे में था a large fireplace ये एक fireplace जो के आतिशदान था वास था in the middle वस्त में आफ दा बैक वाल बैक वाल अकभी दिवार आफ दा हाउस घर के यहां पर क्या था गर की अकभी दिवार के वस्त में एक बरा सा आतिशदान था next to it next to it का मतलब होगा कि इसके साथ ही there was a large cupboard a large cupboard उसके साथ ही एक बड़ी सी अलमारी थी with some shells मतलब उसमें चंद खाने बने हुए थे इसके साथ ही एक बरी सी cupboard पड़ी थी अलमारी थी और जिसमें क्या थी some shells मतलब खाने बढ़ने हुए थे और इसमें हमने detail से पढ़ा था कि इन खानों में जो कि firstवाले में क्या था second और third में जो कि हमने detail से अपनी स्टोरे में पड़े थे हम बच्चों से यह एक्स्टरा question कर सकते हैं कि first वाले जो था हुआ निसमें क्या रखा हुआ था नेच्ट कोईशन नबर D है यहां पर, What did Heidi use to make her bed? के Heidi ने अपना बिस्थर बनाने के लिए क्या इस्तमाल किया, तो क्या किया थो उसने? Heidi यूस्ट है, उसने खुश्क घास इस्तमाल की थी उसको बनाने के लिए and old cloths to make her bed और उसने क्या कि तो पुराने कपड़े इस्तमाल किये थे आप यहां पर बस लिख सकते हैं कि उसने old cloth वगारा यह इस्तमाल किये थे नेक्ट क्वेशन नमबर E है वाट कुड हाईडी सी फ्राम हर बेडरूम विंडो कि जो हाईडी थी वो अपनी खुआप की खिर्की से क्या देख सकती थी शे कुड सी वो देख सकती थी राइट डाउन दा वेली कि वो वादी की दूसरी सेरे तक देख सकती थी नेक्ट क्वेशन नमबर F है वाट डिड हाईडी यूस एजा टू डिनर उसने टेबल जो यूस किया था ठीक है टेबल एट डिनर टाइम के रात के वक्त के खाने के वक्त हाईडी ने मेश की तोर पर क्या इस्तमाल किया तो इसका अंस होगा हाइडे यूज़ यूस्ट आचियर कि उसने एक चियर यूस की थी ऐज़ टेबल के तोर पर ठीक है हाइडे यूस्ट आटेबल आचियर आज़ एज़ टेबल नेच्स डिफिकल्ट डिस्टन है जो कि question number G है What information tells us that grandfather is a kind person कि कुन सी information मालूमात हमें बताती है कि दादा एक महरबान मजाज इनसान थे तो हम बच्चों से question कर सकते हैं कि बेटा आप बताएं जैसे कि स्टोडी में हमने पढ़ा उन्होंने क्या किया था अपनी चियर को उसके अपनी हाईडी के लिए दिया था ओफर की थी कि वो उस चियर को as a table यूज करे इसी के बाद हमने पढ़ा था कि उसनोंने क्या किया था ताकि उसका बिस्तर नरम हो सके milk पेश किया था उसकी हर तरह की help की थी तो इन सब पॉइंट वी को देखते हैं तो मैं पता चलता है कि जो grandfather थे वो क्या थे he is a kind person grandfather notice जब उन्होंने notice किया grandfather notices जब उन्होंने notice किया dad हाईडी needs कि उन्हों क्या उन्हें जरूरत है कि उसे किन किन चीजों की जरूरत है he makes her food वो क्या करते हैं वो इसके लिए खाना बनाते है he gives her his chair to use as a table वो अपनी जो chair होती है कुरसी होती है वो उसे दे देते हैं वो एज़ा मेस के तोरकों से इस्तमाल कर सके he gathers more है वो क्या करते हैं थोड़ी सी और खुशक घास को अकठा करते है to make बनाने के लिए हर बैट उसके प्लंक को या उसके बिस्तर को more ज्यादा comfortable अरामदा कि वो क्या करते हैं कि इसके बिस्तर को ज्यादा अरामदा बनाने के लिए मजीद खुशक घास अकठी करते हैं इन सब पॉइंट आफ व्यू को जब हम देखते हैं तो हमें पता चलता है grandfather is a kind person next question number 8 है make a list of the things हाईडी does to help her grandfather why does she helps him के यहां पे कहरें इन कामों के एक फैरिस्त बनाएए ठीक है she helps वो मदद करती है grandfather दादा की spread फिलाने में the sheet चादर over the bed bed के उपर वो बिस्तर पर चादर बिचाने में दादा की मदद करती है she lays out the dinner tables with bread, plates and knife and some fed the bowl for the milk वो क्या करती है कि वो रात के खाने के लिए मेज को, रोटी, प्लेटों और चाकों से क्या कर देती है अरास्ता कर देती है और फिर वो दूद के लिए बाउल्स भी लाती है ताकि इनकी मदद कर सके अब हमसे पुछा गया वो क्यूं करती है तो इसका हम मजद नीची आंस देंगे, जिर्च गरेंट फादर वी कौस्श हे जा गूड गर्ल सबहुत करती है दो this video? यह यह तो स्टोरी सच्ट लेगी है। अब इसके बारे में बहा सोब इसके स्टोराइ को साम skipped the line ऑब इसके के करें QTV को से फस्से स्बस्सें का मैशना को पूछा गया है यह कौन भल रहा है। तो क्यों बॉल रहा है। तो हम में इसका हम wypτε बता दें के Heidi Lydia was speaking कि हाई डी बात कर रही थी next है what question was the speaker replying to कि बोलने वाले किस सोब का जवाब दे रही थी तो किस सोब का वो जवाब दे रही थी कि was the milk nice कि उससे ये question पूछा गया था कि क्या दूद अच्छा था तो उसके बदले में उन्होंने ये वाला reply किया यहां पिर हम अगर इसका long question करना चाहें तो answer करना चाहें हम यह बता सकते हैं she was applying to the question was the milk nice next हमारे पास question number 3 है what was the speaker thinking about के बोलने वाले किस चीज़ के बारे में बात कर रही है तो हम कहेंगे the milk के milk के बारे में यहां पिर हम ऐसे कह सकते हैं she was talking about the milk के वो दूद के बारे में बात कर रही थी next है यहां पर question number D है why did the speaker think that it was the best के बोलने वाले वाली को ऐसा क्यों लगा कि यह सबसे अच्छा था हम कह सकते हैं because यहां पिर हम कहें because she likes the milk a lot क्योंकि उसे दूद बहुत जादा पसंद है यहां पर फिर आप इसका simple answer दे सकते हैं कि she likes the milk a lot कि उसे दूद बहुत जादा पसंद है यहां पर हमारे पास challenge में a question है do you think grandfather is rich or poor आपके ख्याल में दादा अमीर थे या गरी यह reasons आपने इसके जो देंगे आंस उसकी वजुहात भी बताएंगे for your answer जवाब जवाब देंगे use the words firstly secondly as you did on page number hundred if you can ठीक है अब हमने क्या करना है जो इनकी instructions को हम use करते हुए इसका आंस देंगे हमारा आंस होगा grandfather seems कि दादाबू मालूम होते हैं poor गरी because क्योंके firstly सबसे पहले he has so few possessions and secondly his house is quite small कि इनके पास बहुत कम चीज़े हैं और दूसरी बात उनका गर बहुत चोटा है इन सब reason की वज़ा से हम कह सकते हैं कि grandfather seems poor कि इन सब वह जो हाथ की वज़ा से ऐसे लगता है कि जो दादा है वो गरीब है next है working with words लफजों के साथ काम करना what are these words they are all from the story यहां पे कुछ words story से लिएगी हैं जिने हम filling the blanks में add करेंगे और sentence को complete करेंगे सबसे first option पे यहां पे cheese आजएगा a cheese ठीक है a food made from the pressed card off ठीक है यहां पे यह आजएगा next जो के first letter हमारे पास यहां पे G था जिसे हमने क्या कहा grandfather ठीक है grandfather आजएगा next हमारे पास covered आजएगा फिर इसी तरह यहां पे B letter था तो यहां पे breakfast आजएगा ठीक है the first meal of the day ऐसे है जो सबसे दिन में जो सबसे पहले जो हम करते हैं उसे हम breakfast करते हैं next यहां पर हमारे पास है कहा जा रहे find out the story dash have an opposite meaning to the word given below यहां पे कुछ words दिएगे हैं उनके हम क्या करेंगे opposite meaning को देखेंगे story में से यहां पे देखें soft soft क्या होता है नर्म होना ठीक है तो उसका opposite क्या होगा hard सक्त होना ठीक है young क्या होता है जवान old बुरा high उंचा low नीचे ठीक है down नीचे अप उपर इसी तरह इनके भी यहां पर write कर दिएगी है opposite next है learning about language जबान के बारे में सीखना conjunctions है जो के part of speech का क्या है एक पहिस्सा है conjunctions basically connection जैसे कहते हैं मिलाने वाले ठीक है इसे words जो के क्या करते हैं two words को two sentences को आपस में मिलाते हैं phrases को जो आपस में मिलाए उसे हम क्या कहते हैं conjunctions कहते हैं ठीक है add conjunctions given in the books below to the following sentences you may use the conjunctions more than once यह हमारे लिए help books दिया गया है जिसमें because although when that but है इसे हमने यूज करना है जैसे कि the boy was late but his sister was on time he went because we were told to go we have seen the film but we have not read the book they heard that he was meet a minister they jumped when he shouted he was let in although he was 10 minutes late इन सब को जो के help books में से हमने words लिए इनको यहां पे हमने write किया इन सब को हम क्या कहते हैं conjunctions words मतलब मिलाने वाले अलफाज इसी तरह मजीद हम बचों की worksheets ready करके उनको इनकी मजीद practice करवा सकते हैं यहां पे उपर बात हो रही है कि यहां पे column A है column B है इसको match करेंगे A से B के साथ और इसी तरह बतारे वो use if to join two sentences अगर condition हो तो हम क्या करते हैं if use करके दोनों को मिला देते हैं जैसे कि यहां पे you will have to work hard if you want to learn English ठीक है कि अगर आप चाहते हैं को सख्त मेहनत करें तो आपको English पढ़ना चाहिए ठीक है इसी तरह इन सब को we shall all get very wet if it rains we shall have to work home if the bus doesn't come you may hurt yourself badly if you fall off your bicycle next इसी तरह listening and speaking सुनना और बोलना इस portion में जो हमें दिया गया है यहां पे हम दियेगी हैं यहां पे कहा जा रहा है कि इनका क्या करें column बनाएं ठीक है इनका column बनाएंगे तो फिर इनको अपनी words में लिखेंगे इनको हम क्या करेंगे टू लिस्ट में हम convert कर यहां एक दरफ एक लिस्ट है और दूसरी तरफ यहां पे बी लिस्ट राइट की गई है ठीक है यहां पे बो लो रो टो शो स्नो स्टो शॉंट रो यह सब क्या है ए लिस्ट में आएंगे इसी तरह जो बी लिस्ट में आते हैं उनको भी यहां पे सबको राइट कर दिया ग कि किसी के गर जाने के बारे में बताइए तैल यूर फ्रेंड अपनी दोस्त को बताइए अबाउट के बारे में दा हाउस गर के कि जो यहां पे 140 पे दिया गया आप उसे यूज करते हुए इसको डिस्क्राइब करेंगे लेटर है यहां से स्टार्ट होगा हम यहां पे कोई भी अड्रेस लिख सकते हैं यहां पे मैंने लिखा 11A मार्डल टाउन लहोर लिखा है आप अब यहां पे अपने अकॉर्डिंग काम कर सकते हैं यहां पे डेट लिखी गी है फिर दियर फ्रेंड क्योंके फ्रेंड को यह ल पुत्फंदोज हो रहा हूँ कि ये मेरी तवक्वात से पर पुरा उत्रा है कि जितना बलके मैंने सोचा था ये उससे भी कहीं ज्यादा भड़कर है सम्टाइम बाज उकाद I feel मुझे एहसास होता है sad to मुझे मतलब उदास सा feel होता है to realize जब ये मुझे एहसास होता है dad के I will के मैं have to come back home के मैंने क्या एक मतलब वापिस गर पर चले जाना है कि मुझे एक बार फिर गर वापिस आना होगा and attend school once again और फिर दुबारा मुझे school जाना होगा yesterday कल the driver जो के driver था invited me उन्हेंने मुझे मदू किया to visit his house nearby it was situated near the top of the hill जो के एक पहारी की चोटी के नजदीक वाकिया था one could see nearly all the surrounding hills and valleys in just a glance के यहां पर जो के पास जितने भी थे पहार थे और वादियां थी उन सब को सिर्फ एक ही नजर में देखा जा सकता था it was so airy and sunny के यह सब बहुत हवादार और रोशन था I wish मेरी खौइश है I could stay there longer के मेरी काश मैं वहाँ ज्यादा देर तक रुख सकते हैं यहां पर हम your sincerely लिख सकते हैं your affectionately लिख सकते हैं your friend लिख सकते हैं लास्ट पर हम x y z write करेंगे यहां पर next हमारा question है if the girls can do it के अगर लड़कें यह काम कर सकते हैं then the boys can do तो यह लड़के भी कर सकते हैं अब हमें यहां पर टास्क दिया गया है read the paragraph above कहा जा रहा है जो उपर paragraph दिया गया उसे दुबारा write किया जाए by change the character जो उपर character है उसे change करते हुए to of Heidi जो के character था into a boy हम क्या करेंगा Heidi के character को boy में convert कर देंगे choose your own name for the character कहा जा रहा है कि आप character के कोई भी name यहां पर चूज कर सकते हैं start like this इन्होंने बिलाल लिया है बिलाल is a bright boy बिलाल की जगा आप अली लिख ले कोई भी जो भी नाम लिखना जाए वो लिख सकते हैं अब इसको rewrite कैसे किया जाएगा इस paragraph को यहां पर देखे हाईडी है तो बिलाल लिख लें अली लिख लें जो आपको लगता है वहां पर लिख लें ठीक है rewrite कैसे किया जाएगा बिलाल is a bright boy he is helpful he does loss of jobs around his यहां पर his आजाएगा जब लड़की की बात होती है his जब लड़की की बात होता बाहर आता है यहां पर his आजाएगा grandfather's house बिलाल helps grandfather to cook he helps him to clean he also helps him to fix things बिलाल likes using the hammer because it makes a loud noise इसे यह पसान दा क्योंकि यह कुंची आवास देता है इसी के साथ आज का हमारा lecture complete हुआ मेरे चैनल को subscribe, like, share जरूर कीजे ताकि हर ने आने वाली वीडियो की notification आपको time से मिल सके thank you for watching